नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी चीज़ की जो आपके मरते हुए पौधे को दोबारा से हरा भरा कर देगा। अगर आपके पौधे पे फूल नहीं आ रहा है, फल नहीं आ रहा है या ग्रोथ नहीं हो रही है तो ये चीज़ आपके पौधे की ग्रोथ ला देगी, फूल नहीं गिरेगा और पौधे पर फल भी बनने लगेगा। तो आज के वीडियो में जानने वाले हैं DAP क्या होता है, DAP का प्रयोग आप कब और कैसे कर सकते हैं, असली और नकली DAP की पहचान कैसे करें। इससे पहले अगर आप पहली बार हमें देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि बीच-बीच में बहुत ज़रूरी चीज़ें हम आपको बताते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे हाथों में आप ये जो दानेदार चीज़ देख रहे हैं ना, ये इतनी काम की चीज़ है कि आजकल फार्मिंग के साथ-साथ गार्डनिंग में, नर्सरी पर और किचन garden में फूलों के पौधों के लिए बहुत ज़्यादा प्रयोग की जाती है। यह एक ऐसी चीज़ है जिसका प्रयोग आप आंख मूंद कर जो है कर सकते हैं और अगर गलती से इसकी थोड़ी मात्रा ज़्यादा भी हो जाए तो ये आपके पौधे को बहुत कम चांस है कि नुकसान दे और ये खाद आपके पौधे को फ़ायदा देगी ही देगी, चाहे किसी भी सीज़न में आप इसका जो है प्रयोग करें। तो यही कारण है कि आपने हमारे बहुत सारे वीडियो में और यूट्यूब पर भी अन्य चैनल पे इस खाद को कई बार जो है देखा होगा, लेकिन आप में से बहुत सारे लोग इसे जानते नहीं हैं, उन्हें नहीं पता है कि वो इसे कहाँ से ख़रीदें, कितनी मात्रा में इसे प्रयोग करें और इसे किस तरीके के पौधे में प्रयोग करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो दानेदार आपको चीज़ दिख रही है, ये दो तीन कलर में आती है। ये काली है, सफ़ेद भी आती है और हल्की हल्की पिंक कलर में भी ये आजकल आने लगी है। तो कलर का कोई ज़्यादा इफेक्ट इस पर होता नहीं है। इसे बोला जाता है DAP fertilizer. यह एक केमिकल फर्टिलाइज़र है, रासायनिक खाद है, जिसका पूरा नाम होता है Diammonium phosphate. तो जैसा मैंने शुरू में ही आपको बताया कि ये एक रासायनिक खाद है तो बहुत जल्दी जो है प्रक्रिया शुरू करती है और पौधे को बहुत जल्दी यह बूस्ट कर देती है। इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो होता है वो होता है phosphorus लगभग अड़तालीस, छियालीस से अड़तालीस परसेंट और nitrogen लगभग अठारह परसेंट होता है। ये जो फर्टिलाइज़र है ये पानी में घुलनशील है। garden में DAP यूज़ करना बहुत सरल है। सामान्यतः इसे यूज़ करने के दो साधारण तरीके हैं। आ, जैसे बरसात हो रही है या सर्दियों का सीज़न है तो आप सिंपल इसे ऐसा सीधा ही लेंगे और जैसे आपका बारह इंच का या दस इंच का गमला है तो जितने इंच का गमला है उतने ही दाने। जैसे ये बारह इंच का गमला है तो सामान्यतः ये गिनती के दस बारह दाने आपको ऐसे ले लेने हैं, ये देखिए। और इन दानों को इस तरीके से आपको जो है गमलों में बिखेर देना है। ध्यान रखिए, जब बरसात या सर्दियों में ये प्रक्रिया आप जो है कर सकते हैं, इसमें सीधे सीधे आप जो है बिखेर देंगे और ये नमी है। दो एक घंटे में ये नमी इस फर्टिलाइज़र को DAP को जो है अवशोषित कर लेगी और आपको इसमें अलग से कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। एक तो ये तरीका है सीधा सा। इसके अलावा अगर गर्मी का मौसम है या फिर आपको जल्दी रिजल्ट लेना है तो इस तरीके से आपको जो है एक लीटर पानी लीजिए, एक लीटर, दो लीटर जितनी भी आपके पौधे हैं उस हिसाब से, और एक लीटर पानी में लगभग आधा चम्मच या तीन से पाँच ग्राम ये DAP डालना है और इसे छोड़ देना है पाँच सात मिनट के लिए बीच बीच में से चला दीजिए जिससे ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। कुछ देर बाद आप जब देखेंगे तो ये जो DAP fertilizer है ये पानी में अच्छे तरीके से जो है मिक्स हो गया है, इस तरीके से ये देखिए। इसके बाद इस पानी को जो है सिंचाई के तरीके से इस तरीके से जिन पौधों में ज़रूरत है उनमें आप जो है यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से, ये देखिए। तो DAP खाद का प्रयोग आप आ, महीने में एक बार कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। जब आपके पौधे पे फूल आने की शुरुआत हो रही हो उस समय किया जा सकता है। जब फल छट गया हो और थोड़ी ग्रोथ पे हो, जैसे अनार है, नींबू है, वो फल तो बन गया है लेकिन बड़ा नहीं हो रहा है, तो उस समय इस खाद का प्रयोग आप जो है पानी के साथ, जैसे डैचिंग बोलते हैं, जैसे पानी में मिला के सिंचाई में जो है DAP का प्रयोग आप कर सकते हैं। फूलदार पौधों में ये सभी में दिया जा सकता है। आजकल बहुत सारे लोग सीमित मात्रा में सब्जियों में भी इसका प्रयोग जो है करते हैं। जब सब्जी आप उगाते हैं, जब ग्रोथ चाहते हैं, जैसे पौधा बड़ा हो जाए तो उस पर अच्छी सब्जियां आएँ, उस समय इस खाद का प्रयोग जो है किया जाता है। अब इसका प्रयोग कब ना करें, देखिए यूँ तो सभी रासायनिक खाद जो है कहीं ना कहीं साइड इफ़ेक्ट देती हैं। तो जो ज़मीन जिसका पीएच लेवल सात से ऊपर है या जो ऊसरी ज़मीन है उसमें इसका प्रयोग आपको नहीं करना है और लगातार इस खाद का प्रयोग भी आपको नहीं करना है। अगर आप इसका लगातार प्रयोग करेंगे तो मिट्टी जो है ज़्यादा क्षारीय हो जाएगी और उस अवस्था में जो है आपके पौधों की जो है ग्रोथ ख़राब हो सकती है। इसके अलावा साल में तीन सीजन आप इसका जो है प्रयोग कीजिए। मात्रा की बात की जाए तो जितने इंच का गमला है, जैसे दस इंच का गमला है तो इसके दस दाने, पंद्रह इंच का गमला है तो पंद्रह दाने। और अगर ज़मीन में आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो जैसे ज़मीन में कोई पौधा लगा है चार वर्ष का, पाँच वर्ष का, तो उसमें आप ये दो चम्मच DAP किसी अन्य खाद के साथ मिलाकर दे सकते हैं। अब बात करेंगे कि नकली और असली की पहचान क्या है। बाज़ार में अगर प्राइस की बात की जाए तो तेरह सौ चौदह रुपये, चौदह सौ रुपये का इसका एक पचास किलो का पूरा पैकेट आता है और छोटे-छोटे पैकेट आपको चालीस पचास रुपये के जी के हिसाब से जो है बाज़ार में मिल जाएंगे।
सामान्यतः इस खाद को आप पानी में घोल के देखिए, जो आसानी से घुल जाती है वो असली खाद है, और जो खाद नहीं घुले या टाइम ले घुलने में वो नकली खाद होती है। तो।